गोली लगने से युवक हुआ घायल पुरानी रंजिश के चलते हुई घटना पुलिस मामले की कर रही है जांच अमरित सर के शेत्र में बीती रात सनी नामक युवक पर पुरानी रंजिश के चलते हैं कुछ लोगों ने गोली मार कर उसे घायल कर दिया घायल सनी ने बताया कि वे अपने दोस्तों के साथ छेहाटा में गाड़ी में बैट शराब पी रहा था जिसके चलते कुछ लोग आए और उसे बाहर निकाल कर उस पर गोली चला दी हाला कि थाना शेत्र के पुलिस अधिकारी बता रहे हैं कि घायल की स्थिती ठीक है और मामले की जांच चल रही है अब आप अपने बच्चे समझे के क्या है तो में नू केंदे पाजी उत्तरों आपा गाल करनी है मैं उत्रियां उन्हां उत्तर दिया सारी मेरते फारी करनी शुरू कार दिती एक ने ने की नाम ने जिए रंजे जो है मैं ताने पहला नहीं थोड़ा यह मैं डंटे आई ख तोड़ा यह यह चुपेड़ा चुपेड़ी पर उन्हाने रंजीश रखी एक अगाही जे अभी अभी ते वदावा नंडू विक्का थे बिक्के दे आपरा साजना तक गोरी शंकर ते नाल होर दो तिन जने मिन्हां पता नहीं आगे है ते उन्हां अन्दय मेरते कदामी हम लाइगार देता मैं समझे दी लागी है मैंनों हो कि क्या बाकी गोलिया ओन तनो ते पता लाकी जाए किनिया लगया मिनों दे लागर आते हैं तो आप नहीं दे घ्ड़ा जो कनून दे वेचे खायाज ओ नहूं मिलनी चाही दीए बात ने यह ते गोलिया लगी यह जे ल जो एना ने मिनुहास ताल दस्यासी गवाशी इस अनुवन बलाउंदानी जी तेसी इना नो समझाया जी तेसे गलताना ने बहुत आप से चेदानी जड़ाई चागडाया बाकी में पेशन नहीं देखके फिर दासने गोलियां ज़िए गोलियां दो लगियां देजी मामला द कर लेने स्टेडमें लाके कराँगे मामला इसलानी दर देघवायं लाइज जांदी किसे तेटमें लायके मामला जरूर कर एक कि इक और जहने दो जोड़ी यह जी जाओ अला ठीक है उनने आप ब्यांदे रहा थे हैं प्रक्रेंट्रों